तो और मेरे भाई एम के टेक में एक बार आपका फिर से स्वागत है। यहाँ पे हम आज बात करने वाले हैं oppo k7 5g के बारे में। अब oppo k7 बहुत पहले आ चुका है, वो बड़ी बड़ी बेजल्स, वो बड़ी बड़ी चीज़ें और वो बड़ी बड़ी मतलब बड़ी बड़ी चीज़ें तो यहाँ पे बहुत पहले आ चुका है। तो देखो यहाँ पे जो Oppo k7 5g variant है वो लेके आने वाला है अभी, ओप्पो इस मॉडल को लेके आने वाला है। और बहुत सारी आपने वीडियो देखी होगी आपने, मतलब कि कुछ ऐसी वीडियो, कुछ ऐसी वीडियो, कुछ ऐसी वीडियो, बट वहाँ पे आपको कोई तो कोई सा ही प्रोसेसर लगा रहा है, कोई डायनेमिसिटी 800 लगा रहा है, कोई स्नैपड्रैगन का 730G लगा रहा है, मतलब कुछ भी लगा रहे हैं वो, उनको कुछ पता नहीं है कि एकदम रियल स्पेसिफिकेशन क्या है उसको, उनको सिर्फ व्यूज़ से मतलब है। बाहर में जाए सब्सक्राइबर, बाहर में जाए देखने वाले, उनको कोई मतलब नहीं है इन चीज़ से, उनको सिर्फ व्यूज़ से मतलब है। तो देखो सीधी सी बात है, अब जो बताने वाला हूँ वो सारी रियल है, लीक अभी निकल के आई है जो कि एक इंटरनेशनल वेबसाइट से यहाँ पे हमने ली है, तो जाहिर सी बात है गलत होने के चांसेस भी नहीं है। यहाँ पे बात करें डिस्प्ले की सबसे पहले, तो देखो डिस्प्ले सबसे ऊपर होती है और चमकती धमकती आप सारे काम उस पर करते हो। तो यहाँ पे उसकी बात करते हैं, तो यहाँ पे 6.4 इंचेस की डिस्प्ले देखने को मिलेगी आपको और ये एक एमोलेड डिस्प्ले होने वाली है। बात करें पिक्सल साइज़ की तो आपको ten eighty P by twenty four hundred की पिक्सल साइज देखने को मिल जाएगी। यहाँ पे एक्सपेक्ट रेशियो की बात करें ट्वेंटी बाई नाइन का एक्सपेक्ट रेशियो है और ये बॉडी रेशियो आपको देखने को मिल जाएगा इसका 93% का body ratio, H D R ten plus का सपोर्ट देखने को मिलता है। बट यहाँ पे एक चीज़ की कमी है, यहाँ पे आपको सिर्फ सिक्सटी हर्ट्ज देखने को मिलता है, मतलब नॉर्मल डिस्प्ले, कोई आपको नाइन्टी हर्ट्ज नहीं देखने को मिलेगा, कोई वन ट्वेंटी हर्ट्ज नहीं देखने को मिलेगा, कुछ भी नहीं देखने को मिलेगा, ओनली सिक्सटी हर्ट्ज देखने को मिलेगा। ये एक माइनस पॉइंट है इसका। यहाँ पे बात रही प्राइस की तो उसकी बात करेंगे, बट यहाँ पे आपको थोड़ी सी और बात बताता हूँ डिस्प्ले के अंदर। तो इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट देखने को मिलेगा, ऑब्वियस सी बात है भाई एमोलेड है, सुपर एमोलेड, तो इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट तो देंगे ही देंगे। यहाँ पे आपको फेस अनलॉक देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे बस यही थी डिस्प्ले की बातें। और यहाँ पे अब बात करेंगे कैमरों की। आप आजकल भाई काफ़ी ज़्यादा मतलब आपको कैमरे वेमरे सब चलाते हैं और काफ़ी मतलब आजकल भाई सारे शूट आउट वहाँ से ही होते हैं, सब कुछ वहाँ से ही होता है। तो कैमरे की बात करें तो यहाँ पे देखो कैमरे की बात करें तो आपको 48 मेगापिक्सल का कैमरा देखने को मिल जाएगा। अब यहाँ पे 48 मेगापिक्सल का कैमरा आपको प्राइमरी कैमरा देखने को मिलेगा। बाकी आपको 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड, 5 मेगापिक्सल का यहाँ पे डेप्थ और 2 मेगापिक्सल का माइक्रो लेंस देखने को मिल जाएगा। यार 2 मेगापिक्सल फिर से दे दिया, ये 2 मेगापिक्सल हट जाए तो ज़िंदगी सफल हो जाए। मतलब यार 2 मेगापिक्सल देने का कोई फ़ायदा नहीं है, मतलब 2 मेगापिक्सल दो या ना दो एक बराबर है। यहाँ पे बात करें फोर के वीडियो की तो यहाँ पे आप इसके अंदर ऑब्वियसली बात है फोर के वीडियो शूट कर सकते हो thirty to sixty F P S के अंदर। यहाँ पे बात करते हैं फ्रंट के अंदर तो सेल्फी वेल्फी लो, मतलब कि सेल्फी के लिए काफ़ी कमाल का फ़ोन है। यहाँ पे आपको थर्टी टू मेगा पिक्सल की सेल्फी देखने को मिल जाती है जिसका अपर्चर है एफ टू पॉइंट फोर। यहाँ पे डिसेंट सी सेल्फी देखने को मिल जाएगी, बाकी सारा काम ए आई ब्यूटी कर देगी आपका। मतलब आपको गोरा बनाना है, आपको चिकना बनाना है, आपके चेहरे पे दाग धब्बे हो सब मिटा देगा, ए आई बी टू सब मिटा देगा, कोई टेंशन मत लो। यहाँ पे ब्यूटी वगैरह आपको ओप्पो के अंदर देखने को मिलती है और शायद यही चीज़ें आपको आकर्षित करती होगी। तो यहाँ पे बात करें थोड़ी सी टेक्निकल स्पेसिफिकेशंस की, तो यहाँ पे थोड़ी सी बोरिंग है टेक्निकल स्पेसिफिकेशन, बट सुन लो बहुत काम आएगा। सुन लो सुन लो, अगर आप एक पच्चीस हज़ार का फ़ोन लेने वाले हो तो सुन लो, अच्छे से सुन लो। यहाँ पे देखो बात करें इसके अंदर सबसे पहले प्रोसेसर की, जो टेक में सबसे ज़्यादा है, मतलब इस फ़ोन की दिमाग वगैरह सब कुछ इसका फ़ोन का यहाँ पे प्रोसेसर ही है जो सारी चीज़ को रन कराता है। तो बात करें इस प्रोसेसर की तो आपको देखने मिल जाएगा स्नैपड्रैगन का सेवन सिक्सटी फाइव जी। अब बात करूँ सेवन सिक्सटी फाइव जी की तो यहाँ पे टू पॉइंट फोर गीगाहर्ट्ज़ की फ्रीक्वेंसी देखने को मिल जाती है आपको, यहाँ पे देखने को मिल जाती है ओक्टा कोर देखने को मिल जाती है, ओक्टा कोर्स देखने को मिल जाती है। तो बात करें ओवरऑल इस प्रोसेसर के बारे में तो देखो ये लो एंड प्रोसेसर नहीं है, ये हाई एंड नहीं है, मतलब मिडल में आता है, मतलब ये हाई एंड के थोड़ा आसपास है और लो एंड के तो आसपास ही नहीं है, मतलब उससे तो बहुत आगे है, लाइक सेवन थर्टी जी इनसे काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन प्रोसेसर है ये। तो देखो प्रोसेसर के मामले में काफ़ी अच्छा प्रोसेसर है, बट प्रोसेसर आपको भाई सेवन सिक्सटी फाइव जी दे दे और प्राइस रख ले पचास हज़ार, तो क्या वो प्रोसेसर अच्छा है? नहीं, उस प्राइस रेंज के अंदर वो प्रोसेसर है ही नहीं, वर्थ ही नहीं है। तो यहाँ पे सारा खेल प्राइस का है, उस प्राइस के हिसाब से वो प्रोसेसर अच्छा होता है या फिर वो फ़ोन अच्छा होता है। तो यहाँ पे जीपीयू की बात करें तो आपको एड्रेनो सिक्स ट्वेंटी का जीपीयू देखने को मिल जाएगा। अब बात करते हैं बैटरी की, तो आपको बैटरी देखने को मिल जाएगी चार हज़ार तेईस एम एच की बैटरी। अभी चार हज़ार तेईस एम एच की बैटरी आपको यहाँ पे कम लग रही है मेरे को, तो देखो कम लग रही है क्योंकि पच्चीस हज़ार के अंदर ऐसे कंपटीशन वाले फ़ोन है जहाँ पे आपको पाँच से छः हज़ार एम एच तक की भी बैटरी देखने को मिलती है सेम प्रोसेसर के साथ। तो एक अगर आप गेमिंग के लिए फ़ोन ले रहे हो तो चार हज़ार पच्चीस एम एच मत लेना, मत लेना। यहाँ पे ये वाला माइनस पॉइंट भी आपको देखने को मिल जाता है अगर आप गेमिंग के पर्पज़ से फ़ोन ले रहे हो खासकर। यहाँ पे थर्टी वोल्ट का फास्ट चार्जर भी देखने को मिल जाता है, तो चार्जिंग वगैरह फास्ट कर सकते हो, टाइप सी देखने को मिल जाएगी। उसकी बात है थर्टी वोल्ट का फास्ट चार्जर तो टाइप सी होने वाली है। यहाँ पे ब्लूटूथ फाइव पॉइंट जीरो का सपोर्ट देखने को मिलेगा, वाईफाई लेटेस्ट देखने को मिलेगा आपको, और यहाँ पे आपको थ्री पॉइंट फाइव एम एम का जैक भी देखने को मिल जाता है इसके अंदर। बट यहाँ पे बात करते हैं इसके वेरिएंट्स की, तो सिक्स जी बी से स्टार्ट होगा, एट जी बी आएगा, फिर बाकी भी आएंगे, बट वो लेने का कोई फ़ायदा नहीं है, लास्ट एट जी बी तक ले सकते हो। बात करें प्राइस की, जो सबसे मेन चीज़ है, तो भाई कंपनी गई भाड़ में, कंपनी प्राइस तय करेगी तो हम थोड़ी लेंगे। यहाँ पे देखो कंपनी आपको इतना पागल बना सकती है कि भाई आपको समझ में नहीं आएगा कि इस फ़ोन को ले या ना ले। बट यहाँ पे जो सारे के सारे स्पेसिफिकेशन को देखा जाए तो यहाँ पे माइनस पॉइंट क्या है, आपको सिर्फ सिक्सटी हर्ट्ज़ की डिस्प्ले देखने को मिलती है, उससे ज़्यादा की नहीं देखने को मिलती है। बात रही बैटरी की, अगर आप गेमिंग के पर्पज़ से ले रहे हो तो बैटरी इतनी अच्छी नहीं है, कैमरे भी इतने अच्छे नहीं दिए गए हैं स्पेसिफिकेशन के हिसाब से, जो बैक के बैक के अंदर कैमरे वो उतने अच्छे नहीं दिए गए हैं। बट यहाँ पे अगर इसकी प्राइस इक्कीस से बाईस हज़ार हुई, आंखें बंद करके ले लेना चाहिए, आंखें बंद करके ले लेना, कोई दिक्कत नहीं आने वाली। गेमिंग के पर्पज़ से ले रहे हो तो मत लेना, बट अगर आपको सिर्फ कैमरे वगैरह और थोड़ी बहुत चीज़ें के लिए चाहिए तो आंखें बंद करके ले लो इक्कीस से बाईस हज़ार रुपये के अंदर। बट पच्चीस हज़ार पच्चीस हज़ार से ऊपर का ये हुआ मत लेना, मत लेना, सीधा बोल रहा हूँ मत लेना। क्यों नहीं लेना? क्योंकि यहाँ पे देखो इसके टक्कर के अंदर बहुत सारे फ़ोन है जिसके अंदर आपको पाँच हज़ार छः हज़ार एम एच की बैटरी, सेम प्रोसेसर के साथ, सुपर एमोलेड डिस्प्ले के साथ, और यहाँ पे आपको 90 हर्ट्ज 120 हर्ट्ज की डिस्प्ले भी देखने को मिल जाती है। तो क्यों ले हम भाई, क्यों ले, हमें क्या ज़रूरत है फ़ोन की, इस फ़ोन की क्या ज़रूरत है, हम क्यों ले। वहाँ पे आपको कैमरे के अंदर डायनेमिक रेंज अच्छी देखने को मिलेगी। अब डायनेमिक रेंज क्या होती है, तो उससे भाई जो फोटोग्राफर्स होते हैं और बाकी होते हैं तो उनको तो पता होगा, बट डायनेमिक रेंज बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है फ़ोटोज़ के अंदर, ताकि आपकी फ़ोटो मतलब क्लियरिटी वगैरह के अंदर और बाकी चीज़ों के अंदर आपको कमाल की देखने को मिलती है जब आप उसको एडिटिंग करते हो या फिर उसको एडिट करते हो। तो देखो मेरा कहना तो ये है कि अगर ये इक्कीस से बाईस हज़ार के अंदर आए तो ले लेना। बाकी देखो आपको वीडियो कैसी लगी, वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक कर देना प्लीज़, और कुछ कमियां हैं तो भाई जल्दी से बताओ कमेंट के अंदर, हम उसको भी दूर करेंगे। बाकी आपको वीडियो अच्छी लगे तो सब्सक्राइब मार देना। आप सब्सक्राइब क्यों मारे, हम क्यों मारे सब्सक्राइब भाई? तो देखो सीधी सी बात बताता हूँ, मेरे पास फ़ोन्स नहीं है ना, मेरे पास रिव्यू यूनिट आती वगैरह वगैरह, और नहीं आई तो ये अच्छा है। चैनल चाहे कितना ही बड़ा हो, अगर मैं खुद का खुद के पैसे से फ़ोन ले सकता हूँ तो और अच्छी बात है। टेस्ट भाई कमाल के करने वाले हैं आने वाले टाइम में, अगर आपने सपोर्ट किया तो भाई ऐसे कमाल कमाल की गेमिंग टेस्ट तो खासकर बहुत कमाल के करने वाले हैं, जिससे आपको एक्चुअल पता चलेगा कि गेमिंग कितनी एक्यूरेट है इस फ़ोन के अंदर या फिर क्या क्या है, तो वो भी चीज़ हम करने वाले हैं। तो अगर आपने सपोर्ट किया तो। बाकी चैनल को मार देना सब्सक्राइब। मैं मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत।